Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं Pushpendra Gautam. दोस्तों, आज का जो हमारा लेक्चर है mathematics का लेक्चर है। mathematics में हम जो ratio and proportion के क्वेश्चन पढ़ रहे थे तो उसका जो है ये अगला लेक्चर है। यहाँ पे हम आपको बताएंगे किस प्रकार से जो है आप ratio and proportion के क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं इजीली। तो उसकी जो है सारी चीजें यहाँ पे ट्रिक बताएंगे। तो चलते हैं, इसका जो है पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहे हैं। फर्स्ट नंबर का क्वेश्चन में कह रहे हैं कि एक वर्ष पहले ए और बी की आय का जो अनुपात दिया गया है, यहाँ पे क्वेश्चन में कह रहे हैं एक वर्ष पहले की बात कर रहे हैं, पहले की बात कर रहे हैं। ए और बी की जो है आय का अनुपात यहाँ पे दिया है 3:2 दिया गया। उसके बाद में ए और बी की आय में जो है बढ़ोतरी हो जाती है। ए की जो आय पहले थी 2 रुपए 2 के यूनिट में थी, अब 3 यूनिट में हो गई, और बी की जो 3 थी वो अब हो गई है 4 यूनिट में। तो दोनों की कुल आय जो इस प्रकार से आपको बताना है, दोनों की कुल आय अब कितनी हो गई है ये चीज आपको बताना है। तो यहाँ पे दोनों की कुल आय का योग अब जो हो गया है वो कितना हो गया, 21,500 रुपये हो गया है। तो बी की आय कितनी है इस समय, बी की आय कितनी है, यहाँ पे देखना है। इस क्वेश्चन में ध्यान रखना, यहाँ पे जो बात कर रहे हैं वो था की बात कर रहे हैं, यहाँ पे जो बात कर रहे हैं वो है की बात कर रहे हैं। तो कंफ्यूज नहीं होना कि ये वाली आय जो है यही के अनुपात में दी गई है, नहीं, यहाँ पे है की बात कर रहे हैं, मतलब अब जो आय हो गई है वो इस ये हो गई है, कितनी हो गई है जो यहाँ पे दिख रहे हैं। तो अब हम इसको जो है सॉल्व करेंगे, कैसे सॉल्व करते हैं इसका देखिए। पहले आय जो थी वो 3:2 थी, उसको छोड़ देते हैं। ए की आय देख लेते हैं पहले कितनी थी। ए की जो आय थी, एक मिनट, ए की जो आय थी वो कितनी थी, ए की आय जो थी वो 2 थी, अब 3 हो गई है। ए की आय 2 थी, अब एक ये 3 हो गई। अब बोलिए एक यूनिट इसका किसके बराबर है, एक यूनिट होगा वो 3/2 के बराबर होगा। तो अब यहां से जो बात कर रहे थे ए की आय कितनी थी, 3 यूनिट थी, तो 3 यूनिट कितना होगा, 3 यूनिट इसका निकाल लेते हैं। तो 3 × 3/2, तो ये आ जाएगा 9/2। जो 9/2 है अब उसकी आय हो गई। अगली बात जो यहाँ पे देखिए क्या कह रहे हैं, दूसरी चीज कहना है बी की आय जो थी वो 3 थी, अब कितनी हो गई है, 4 हो गई है। तो बी की आय देख लीजिए, ये एक ही निकल आई है। अब बी की देखिए, बी की जो 3 थी वो 4 हो गई है। इसका एक यूनिट कितने बराबर है, एक यूनिट जो है बराबर है वो 4/3 के बराबर है। तो बोलिए बी की आय कितनी थी, बी की आय 2 रुपए 2 यूनिट में थी, तो 2 के हिसाब से इसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए। एक यूनिट 4/3 के, तो 2 यूनिट किसके बराबर है, 2 के मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो 4/3 × 2, तो बोल दीजिए ये 8 बाई कितना आ जाएगा 3, 8/3, और यहां से जो है 9 बाई ये कितना निकल आया 2, 8/2 सॉरी 9/2 और ये 8/3, ये जो है निकल के आ गई टोटल जो है आय। अगर जो हम इनको जोड़ दें तो हमें पता हो जाएगा कि कुल आय जो है 21,500 है। ठीक है, जोड़ दें या ratio करके भी आप निकाल सकते हैं, ratio से भी निकाल सकते हैं, दोनों को डिवाइड करते हैं उसको हम नहीं करेंगे, हम डायरेक्ट जोड़ देंगे, अब आगे स्टेप हम नहीं बढ़ाएंगे। यहाँ पे 9/2 थी और इसकी आय जो थी 8/3 थी, इन दोनों को जोड़ेंगे एलसीएम यहाँ पे 6 आएगा, यहाँ का जोड़ेंगे तो 2 3 जा 6, 9 3 27 होता है, और प्लस इसको अगर जो जोड़ेंगे 3 का 2 गुना 6, 8 दूना 16 होता है। अब इसको जोड़ेंगे 16 और ये एक प्रकार से 7 6 कितना होता है 43 आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा, एक मिनट, हाँ 43 आ जाएगा, 43 बाई यहाँ पे कितना आ जाएगा 6, 43/6 जो है टोटल इनकम आ गई, टोटल इनकम है 43/6। अब यहाँ पे 43/6 जो आय निकली थी, कुल आय का योग जो है 21,500 है। हमने क्या निकाल के रखा है, ये 43/6, 43/6 हमने निकाला है। अब देखिए कुल आय इतनी है, तो कुल आय निकाल दिया है हमने 43/6, इसको हटा देते हैं, 43/6 केवल हम रखेंगे यहाँ पे, तो ये जो है हमने हटा दिया यहाँ से, 43/6 है। अब देखिए ये 43/6 यूनिट जो है ये किसके बराबर है, 21,500 के बराबर है, 21,500 के। इसका एक यूनिट अगर जो निकाल देते हैं हम, तो हम बी की आय पर पूछ रहा था तो 8/3 का यूनिट निकाल लेंगे। इसका एक यूनिट कितना होगा, एक यूनिट होगा तो इससे डिवीजन में जाएगा, इससे डिवीजन में जाएगा तो उसको हम डिवाइड कर देते हैं, इसका डिवीजन में जा रहा है तो ये 21,500 बटे 43/6 इससे डिवाइड होगा तो 6 ऊपर चला जाएगा, तो 6 ऊपर चला जाएगा, उसको ऊपर हम भेज देते हैं, तो ये 43/6 हो जाएगा, यहाँ पे 43 इंटू 6। अब 8/3 यूनिट किसके बराबर होगा, तो इसमें हम गुणा कर देंगे 8/3 से, एक यूनिट जो है ये इसके बराबर इतना आ गया इसका, ठीक है। तो 8/3 जो है वो बी की आय थी, यही तो क्वेश्चन में पूछ रहे थे बी की आय कितनी होगी, तो बी की आय हम यहाँ से काउंट करेंगे, तो बी से आय काउंट करने के लिए 8/3 से हम इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये 3 3 से कैंसिल हो जाएगा। अब इसको हम इससे डिवाइड कर देते हैं तो हमें बी की आय पता हो जाएगी, ये कैंसिल हो जाएगा इससे, 3 का 5 5 टाइम, हाँ कैंसिल हो जाएगा, 5 का 3 गुना होता है 15, ठीक है, 5 3 15 होता है और 5 को 20 1 21 होता है, तो 215 आ जाएगा, ये कैंसिल हो जाएगा 5 टाइम, ठीक है। यहाँ से 43 पंजे जो आ जाएगा, 43 का 1 टाइम जो हो जाएगा 1 हो जाए, 43 पंजे 215 होता है, तो 43 पंजे जो होता है वो 215 होता है, तो ये कट जाएगा, तो यहाँ पे जो है 500 बच जाएगा। और यहाँ पे जो बचा होगा, यहाँ पे 2 बच गया होगा, 8 का 2 गुना होता है 16, तो 16 पंजे कितना हो जाएगा 80, तो 80 हो जाएगा। इसका मतलब ये जो होता है 8000 जो निकल के आ जाएगा। ये 500 था तो 2 जीरो लिख दिया और 16 पंजे 80, तो इसका मतलब 8000 जो है वो क्या है, बी की आय है। बी की आय कितनी है, 8000 है। देखिए कहीं ऑप्शन में दिख जाएगा, ऑप्शन नंबर 3 जो है इसका दिख रहा है, तो 3 यही जो इसका सही आंसर बता रहा होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ए और बी का आय का अनुपात जो है इतना दिया गया है, यदि दोनों के खर्च का अनुपात इतना है तो हर एक की बचत जो है वो 200 रुपये है। जब क्वेश्चन में सभी की बचत सेम दे तो ऐसे क्वेश्चन को हम करने के लिए सभी की बचत ऐसा अनुपात माइनस करेंगे, अगर जो माइनस करने पे सभी के अनुपात बराबर आ जाए तो फिर वही उसका जो है आंसर आ जाएगा। देखिए पहले जो अनुपात दे रहे थे वो 3:4 दे रहे थे, तो 3 अनुपात जो है हमने 4 ले लिया। अब अनुपात कितना हो गया, 2:3 हो गया, तो 2:3 हो गया। इसको माइनस करेंगे, देखिए 1:1 आ गया, ये भी सेम ये भी सेम, मतलब जो उनसे जो बचत की जा रही है हर किसी की बचत। अब देखिए ये इनकी आय दी थी, इनकम दी थी, ठीक है, ये इनकी आय दी थी और ये इनका खर्चा दिया था, हाँ खर्चा दिया था, नहीं सॉरी सॉरी सॉरी, हाँ खर्च दिया था। तो बोलिए इनकम में से खर्च माइनस करोगे तो बचत बचेगी, सेविंग बचेगी, ये सेविंग बचेगी। तो खर्चे को माइनस कर रहे हैं, एक्सपेंस इसको कर लीजिए, ठीक है, दोनों के अलग अलग हो जाएंगे, तो ये सेविंग हो जाएगी। तो सेविंग उनकी 1:1 में है, तो ये जो सेविंग है ये 200 के बराबर है, हर किसी की, इसकी भी 200 के बराबर है, इसकी भी 200 के बराबर, एक यूनिट 200 के बराबर है। तो यहाँ पे पूछ रहे हैं ए और बी की आय बताना है। अब देखिए एक यूनिट 200 के बराबर है, ए की आय कितनी थी, 3 यूनिट थी, बी की आय 4 यूनिट थी, तो ए का 2 से मल्टीप्लाई कर, 200 से मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि एक यूनिट बराबर 200, तो 3 यूनिट बराबर कितना होगा, 600 के बराबर होगा, और 4 यूनिट बराबर किसके होगा, 800 के। तो ऑप्शन जो इसका जो सही है बी नंबर का ऑप्शन सही है, क्योंकि यही इसका सही आंसर इस हिसाब से। अब ये चीज यहाँ पे ध्यान रखना, यहाँ पे कोई अनुपात दूसरा दे दिया गया हो तो मान लिया जाए यहाँ पे 2-3 अनुपात, कुछ अनुपात कुछ दूसरा कह देता, ये रुपए कुछ दूसरे आ जाते, दोनों में 200 ना कहता, तो फिर उस क्वेश्चन को हम उस हिसाब से सॉल्व करते हैं, ऐसा अनुपात बना करके। अभी कुछ क्वेश्चन आएंगे तो उनका जो है हम बताएंगे अगले लेक्चर में। ए और बी का अनुपात जो है ये दिया गया है और खर्च का अनुपात ये दिया गया है। यदि बचत इतने इतने अनुपात में है तो ए और बी की आय ज्ञात कीजिए, ए और बी की आय ज्ञात कीजिए। अब देखिए ए और बी की जो है एक प्रकार से अनुपात दिया गया है, कितना 3:2 के अनुपात में दिया गया है, ठीक है। ये इनकी इनकम है। उसके बाद में क्या कह रहे हैं, उनका खर्च का अनुपात इतना दिया गया है, एक्सपेंस जो है उनकी, इनका एक्सपेंस जो है वो कितना है, खर्च जो है वो 4:3 है, 4:3 है। अब उनके बाद में कह रहे हैं कि उनकी जो बचत है वो 2000 और 1000 है, तो बचत उनकी जो है वो 2000 है और 1000 है। बचत का अनुपात अगर जो हम निकाल रहे हैं तो 2:1 है। तो अगर जो हम माइनस करके इनको माइनस करें और 2:1 आ जाए तो हमारा वही वाला सही आंसर आएगा। अब यहाँ पे देखिए क्या बता रहे हैं, यहाँ पे कह रहे हैं ये वैल्यू कम दे रखी है, इनकम कम दे रखी है और जो हमारा एक्सपेंस है मतलब जो खर्चा है वो ज्यादा दे रखा है। यहाँ 4 दिया है, यहाँ 3 दिया है। तो किसी भी प्रकार से इससे बड़ी यूनिट हम इसको बनाते हैं और जो माइनस करने पे 2:1 दे दे, माइनस करने पे 2:1 कर दे दे, तो इनकम को हम क्या कर देते हैं, 2 से अगर जो हम गुणा कर देते हैं तो 2 3 6 हो जाता है और यहाँ पे 2 का 2 गुना होता है 4, तो 2 और 4 हो गया। अब इसमें से अगर जो हम माइनस कर दें, ठीक है, तो 2:1 अगर जो आ जाए तो इसका मतलब वही हमारा सही आंसर निकल के आएगा। अब देखिए यहाँ पे हमने लिया, ये आ गया 2 और ये आ गया 1, तो इसका मतलब इनकी जो एक सेविंग आ गई, ये जो है 2:1 में जो है आ गई। अब बोलिए इसका एक यूनिट किसके बराबर था, एक यूनिट इसका जो है वो 1000 के बराबर है। एक यूनिट इस हिसाब से अगर जो ये ना हम अनुपात निकालें तो हम तो चेक करने के लिए निकाला था, इनका एक यूनिट जो है 1000 के बराबर है, एक यूनिट 1000 के बराबर है। तो अब हमको पता करना है उनकी इनकम, तो ये वाला अनुपात लेंगे क्योंकि ये अनुपात फिट बैठा है आंसर में। तो उनकी जो हमको पता करना है ए और बी की आय ज्ञात करना है। तो अब आय देखिए कितनी होगी, एक यूनिट जो है वो 1000 के बराबर, तो 6 यूनिट 6000 के, 4 यूनिट 4000 के, तो 4 6000 और 4000 आंसर दिखे, वही वाला सही कर देना। तो 6000 और 4000 इसमें दिख रहा है, यही वाला इसका जो है सही आंसर होगा। इस प्रकार से ये क्वेश्चन किए जाते हैं। कोई भी अनुपात दिया हो, अनुपात के हिसाब में हम इसको सॉल्व करेंगे, हम कुछ भी नहीं करेंगे, करने की कोई जरूरत नहीं, डायरेक्ट क्वेश्चन को हम सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, ये लेक्चर हम यहीं समाप्त करते हैं। अगला इसका नेक्स्ट डे आएगा दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब करें दोस्तों। मैं वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।